अस्पताल पहुंचा दो भाई, ए भाई साहब।
दुश्मनी और दोस्ती, अगर गाड़ी ना हो तो उसमें कोई रंग नहीं आता चिंगू।
बड़ा आदमी अगर बनना हो चौधरी तो छोटी हरकतें मत करना।
ये बच्चों के खेलने की चीज नहीं, हाथ कट जाए तो खून निकल आता है।
सुनो डॉक्टर, बात यह है कि तुम भी उचक्के हो और हम भी किसी से कम नहीं।
आइंदा जब इस बस्ती में आओ तो या तो पूरी पतलून पहन कर आना या फिर बाकायदा कच्छे में आना। ये शरीफों की बस्ती है।
ये बताएं, वो आपकी तस्वीर में देख रहा था उस दिन Dilip Kumar और moin akhtar के साथ, ये क्या थी भाई?
ये तो यार सोहेब अलवी, ये वही है, लेकिन ये उन्नीस सौ तिरानवे या बानवे का वाक़या है।
क्या ये वही है जो मैं समझ रहा हूँ?
ये जब हम बॉम्बे गए थे जो, और ये दिलीप साहब के घर की तस्वीर है। ये जो ओकेजन आप पूछ रहे हैं, ये Dilip Kumar Raaj Kumar live show होना था, दुबई में होना था। उसकी ग्रैंड रिहर्सल बम्बई में थी, जो उस वक्त बम्बई था, आज आप उसे मुंबई के नाम से जानते हैं। और मोइन भाई उसकी होस्टिंग कर रहे थे उस शो।
एक बात लोगों ने बहुत नोट की है वो ये कि आपने पूरे करियर में आधी आस्तीन की शर्ट नहीं पहनी।
इतने गहरे बाल हैं मेरे, इतने बाल हैं कि वो पानी इधर से आता है, कभी स्विमिंग पूल में जाता तो इधर हो जाते हैं, फिर वो तो मानो इधर कंघी करके किसी ने इधर कर दिया।
तो मुझे शो का तो पता है, लेकिन ये बैकग्राउंड आप मुझे बताएं।
बैकग्राउंड ये है कि अचानक ये तय हुआ,
Dilip Kumar और Raaj Kumar, they were not good friends.
Good friends नहीं भाई, बात नहीं करते थे, एक दूसरे की शक्ल नहीं देखते थे।
तो रिहर्सल कैसे हुई?
हाँ, तो इस मकसद के लिए moin akhtar को हायर किया गया था पाकिस्तान से कि वो इन दोनों को किसी इस तरह से जो है वो ज्वाइन करें कि उनकी अना भी बरकरार रहे और वो शो भी हो जाए। तो वो Dilip Kumar Raaj Kumar live show की होस्टिंग के लिए जब वो वहाँ रिहर्सल को गए तो मुझे भी उन्होंने कहा तुम साथ चलो।
मेरी किसी से नहीं अनबन, हर दिल की हूँ मैं धड़कन, ऊपर वाला नंबर वन, ये दुनिया है नंबर।
ये सब कुछ रातों रात हुआ और विद इन फोर डेज हमें वीज़ा भी मिल गया और हम बम्बई के रमादा होटल के अंदर मैं और मोइन भाई मौजूद थे वहाँ पर। पूरे रास्ते जो है वो मोइन भाई मुझे अपनी और Dilip Kumar की कुर्बत के किस्से सुनाते हुए गए। यानी उस पूरे किस्सों में हर जगह जो है वो moin akhtar जो थे वो मोइन मियाँ थे।
अच्छा।
और जो दिलीप साहब थे वो यूसुफ भाई थे।
तो बॉम्बे जाके हैंड भी तो हुआ था?
बॉम्बे जाने के बाद थोड़ा सा एक हैंड हुआ, थोड़ा सा नहीं काफ़ी हैंड हुआ वो। तो मैं ये समझ रहा था एयरपोर्ट पे लेने हमें जो है वो यूसुफ भाई आएंगे, लेकिन बहरहाल ये कि वो पवन कुमार साहब और अब्बू मलिक जो थे, जो अनु मलिक के भाई हैं, मौसीकार अनु मलिक, वो उस शो के प्रोड्यूसर्स थे। तो उन वो लोग हमें लेने आए और हम रमादा होटल जो है वो ठहर गए जाके। तो मोइन भाई ने फ़ोन किया उनको।
हेलो, हाँ।
तो उन्होंने कहा कि जी यूसुफ भाई अस्सलाम वालेकुम। कहा जी वालेकुम सलाम। बोले कि मैं moin akhtar बोल रहा हूँ। अच्छा, मोइन भाई की आदत ये थी कि वो लाउड करके फ़ोन को बात करते। कहने लगे कि वो अच्छा तो मैं क्या कर सकता हूँ? कहने लगे आप शायद मुझे पहचाने नहीं, मैं कराची से आया हुआ हूँ, मैं फ़नकार हूँ, moin akhtar बात कर रहा हूँ। उन्होंने कहा जी जी ठीक है, ये आप दूसरी मर्तबा फरमा रहे हैं कि आप कराची से आए हैं, आप फ़नकार हैं, moin akhtar हैं, तो मेरे लायक क्या खिदमत है? तो मोइन भाई तो अच्छा, क्योंकि मुझसे इतनी लंबी बात हो चुकी थी तो वो और भी थोड़ा सा जो है वो हेजिटेट हो रहे थे। तो उन्होंने कहा अच्छा मेरे ख़्याल में यूसुफ भाई आप इस वक्त बिज़ी हैं, मैं फिर थोड़ी देर में फ़ोन करता हूँ आप। इसके जवाब में जो वहाँ से आवाज़ आई वो बड़ी तारीख़ी आवाज़ थी। उन्होंने कहा कि मोइन मियाँ आप सारे ज़माने के साथ मजाक करते हैं, तो आज अगर हमने आपके साथ थोड़ा सा मजाक कर लिया तो आपको जो है वो आप फ़ोन रख रहे हैं और आप कह रहे हैं हम एक घंटे बाद फ़ोन करेंगे, कब आए, कहाँ हैं, कब आ रहे हैं। बस ये तीन बातें थी उनकी। तो फिर मोइन भाई की जान में जान आई और लिटरली उन्होंने पसीने पोछे। तो उन्होंने कहा कि बस मैं यहीं हूँ और मुझे आपसे मिलना है, बताएं क्या। तो दिलीप साहब ने यानी सोहेब अलवी, उन्होंने उस जगह से, होटल से और अपने घर का पूरा फासला जो है कैलकुलेट किया और उन्होंने कहा कि अगर कोई बर्क रफ्तार मुस्तैद ड्राइवर होगा तो वो आपको इतनी देर में पहुंचाएगा और अगर कोई मेरा जैसा बहुत ही मोहतात ड्राइवर होगा तो वो इतनी देर में पहुंचाएगा। मोइन भाई ने क्या हरकत की, उन्होंने कहा कि भाई ये मेरे साथ मेरे एक दोस्त कराची के जर्नलिस्ट हैं, ये आए हुए हैं, तो इनसे मैंने बड़ी जो है बातें की थी, अब ये समझ रहे हैं शायद आप जो है वो सचमुच ऐसा कह रहे थे। उन्होंने नहीं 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 इनको फ़ोन दें आप। तो फिर उन्होंने मुझे कमो बेश एक वजाहत उन्होंने की कि भाई हमारा इनका बड़ा गहरा ताल्लुक़ है और अभी आप मिलेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा।
मतलब? मतलब ये जो छिछोरपन अभी आपने पीछे दिखाया है,
ये जो अभी तुमने छिछोरापन किया है,
पीसी माथुर का चेहरा हमारे सीने में यूं पैवस्त है।
सारी जिंदगी नॉर्मल बात करने की कोशिश की है दोस्त।
जो चीज़ मेरी समझ में आ रही है, moin akhtar चूँकि Dilip Kumar की नकल भी बहुत अच्छी करते थे।
बिल्कुल, और raaj kumar की भी करते, हाँ।
और वही बन जाते थे। तो ये हुआ होगा कि Dilip Kumar के सामने वो raaj kumar के डायलॉग्स पढ़ते थे और raaj kumar के सामने Dilip Kumar के।
लेकिन एक बड़ी हैरत अंगेज़ वो पूरी रिहर्सल वहाँ हुई, जो मैंने जो हिस्सा देखा वो आ, उनके घर पे, दिलीप साहब के घर पे, तो वो रिहर्स कर रहे थे उसको।
रिहर्सल कम थी, वो अपनी इंटीमेसी उन लोगों की इतनी ज़्यादा थी कि वो बातें करते रहे। मगर मैंने वो शो जो है वो फिर मुझे कहीं मैंने बड़ा तलाश किया कि मुझे यूट्यूब पे नज़र आए Dilip Kumar Raaj Kumar live show, लेकिन वो मुझे नहीं मिला। तो क्या वो आपको दस्तयाब है कहीं?
वो दस्तयाब तो नहीं है, लेकिन मेरी एक आई विटनेस से बात हुई है जो वहाँ मौजूद थे, और आप भी उन आई विटनेस को बड़ी अच्छी तरह जानते हैं। हमारे साथ डॉन टेलीविज़न में होते थे नवीद अहमद।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा, नवीद जो है वो शो में मौजूद थे।
जी, अब आप किस्सा सुनिए।
अच्छा,
शो हुआ तो उसमें बड़े बड़े लोग दुबई में जो थे, बड़े बड़े, हाँ, कुछ को पकड़ना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है, वो भी थे।
बहुत ही बड़े बड़े, कुछ तो बहुत बड़े लोग थे। हाँ हाँ, अंडरवर्ल्ड वाले। ओए होए,
तो वहाँ शो हुआ। जो मुझे पता चला है वो ये था कि Raaj Kumar and Dilip Kumar at loggerheads.
हाँ हाँ,
Dilip साहब ने कहा कि मैं पहले जाऊंगा, तो उनको समझाया गया कि ऐसा नहीं करें, आप सीनियर हैं, आप बाद में आइएगा। लेकिन नहीं, बहुत समझाया moin akhtar ने, ज़ायरा बानो ने। शो जब शुरू हुआ तो पहले आवाज़ आई कि तशरीफ़ लाते हैं raaj kumar, आ गए।
तालियां बज गई,
उसके बाद कहा तशरीफ़ लाते हैं Dilip Kumar. लोग खड़े हो गए, धाड़ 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 धाड़,
ज़्यादा क्लैप आई। अच्छा, यानी Dilip Kumar की क्लैप जो थी वो raaj kumar से ज़्यादा थी।
ओहो, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा खड़े भी हो गए ना लोग।
अच्छा, ओह, स्टैंडिंग ओवेशन,
वहाँ Dilip Kumar चौड़े हो गए कि हाँ भाई देखा, चाहते भी यही थे।
वो चाहते भी यही थे।
हुआ ये कि raaj kumar खिसिया गए, तो उन्होंने माइक लेके कहा कि आज पता चला असल raaj kumar कौन है।
हाँ हाँ हाँ, वाह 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 यार, देखो ना, ये भी एक बड़े आर्टिस्ट की पहचान है।
चल घर जल्दी हो गई देर।